Hello engineers, this is Robotics Kanti. तो आज आपके लिए है एक useless box. आप इसको useless box भी बोल सकते हैं, लेकिन हम लोग इसी useless box को यूज करके एक calling bell बनाएंगे। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो calling bell अगर दबाएंगे तो यही बॉक्स ऑटोमेटिकली calling bell को बंद कर देगा। तो इसको अगर दरवाजे पे फिट करेंगे तो बहुत ही अच्छा एक गैजेट होगा जो कि calling bell दबाने पे भी अच्छा लगेगा। तो ये जो बॉक्स है इसको हम लोग आसानी से घर पे बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं ये वीडियो किस प्रकार से हम लोग एक calling bell जो कि useless box बोलते हैं इसको बना सकते हैं अपने घर पे।
This video sponsored by Altium.com। यहाँ पे आप लोग आसानी से Schematic बना सकते हैं, PCB design कर सकते हैं, किसी भी प्रकार के गड़बड़ फाइल, बोम फाइल, ये सब कुछ आसानी से क्रिएट कर सकते हैं इस software पे। इस software के ट्रायल के लिए नीचे दिया हुआ लिंक पे क्लिक करें।
तो अभी ये जो बॉक्स है इसके अंदर मैंने एक स्विच लगाया है जो कि calling bell का काम करेगा। तो इसका दरवाज़ा अगर ओपन करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सार्वो जो कि दरवाजे को ओपन करेगा, और अंदर जो है वो मैंने दो सार्वो और लगाया है जो कि एक सार्वो फ्लैग को उठाएगा और एक सार्वो जो कि ये जो हाथ है इसको उठाएगा और ये बंद कर देगा। और इसके साथ मैं और एक Circuit इस पर लगा रहा हूँ। तो देखिए ये जो आप स्पीकर देख रहे हैं इस पर से ऑडियो आउटपुट होगा और ये है ऑडियो का एक Circuit. तो यहाँ पे आप पेन ड्राइव भी लगा सकते हैं या फिर मेमोरी कार्ड। मैंने इस पर मेमोरी कार्ड लगा दिया। इसके अंदर एक गाना है जो कि मेरे चैनल का एक गाना है, इसको लोड कर दिया। और इसका जो बैटरी का कनेक्शन है उस बैटरी का कनेक्शन हम लोग इसी स्विच के अंदर से लेंगे। तो स्विच पर मैंने एक ग्राउंड है और एक जो कि पॉजिटिव है, पॉजिटिव 5 वोल्ट है। तो ये Circuit 5 वोल्ट से चलता है, तो वही 5 वोल्ट हम लोग इसको यूज करेंगे। जब भी इसको ऑन करेंगे 5 वोल्ट इसको मिल जाएगा, ये गाना बजने लगेगा। तो ये जो कि हैंडल है ये आके इसको बंद कर देगा, गाना भी रुक जाएगा और ये स्विच भी बंद हो जाएगा। इसी प्रकार से हम लोग इसको फिट करेंगे। तो अभी चलिए इसको बनाते हैं, किस प्रकार से इसको आसानी से बना सकते हैं वो सीखते हैं।
तो अभी तो हमने Circuit को बना दिया है, देखा आपने, हमने इस पर सिर्फ एक आर्डिनो नैनो लगाया है और इसका कनेक्शन बढ़ाने के लिए, मतलब इस पर तीन हमने सर्वो लगाया है, तो तीन सर्वो के लिए अलग से एम्पियर ज्यादा होना चाहिए, 5 वोल्ट का होना चाहिए और एम्पियर ज्यादा होना चाहिए। इसलिए मैंने अलग से एक Circuit बनाया है जिस पर 5 वोल्ट हम लोग अलग से देंगे तो ये काम करेगा, इसलिए ये Circuit हमने अलग से बनाया है। आप चाहे तो इसको आर्डिनो नैनो से भी लगा सकते हैं। तो अभी चलिए इसका जो बॉक्स है, बॉक्स को हम लोग बनाएंगे और बॉक्स पर कहाँ कहाँ पे कौन सा सर्वो लगाना है वो भी आप लोगों को दिखा के लगाएंगे और आप इसको देख के आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए अभी हम लोग बॉक्स को बनाते हैं। तो अभी तो ये बॉक्स पे फिट कर दिया हमने। तो अभी हम लोगों को इस पर सिर्फ एक म्यूजिक सिस्टम लगाना होगा। आप किसी भी म्यूजिक सिस्टम आप ले सकते हैं, किसी भी स्पीकर को ले सकते हैं। लेने के बाद इसका जो स्विच होगा जिस पर हम लोग ऑन करेंगे उसी कनेक्शन पे हम लोग इसका म्यूजिक सिस्टम का कनेक्शन करेंगे, ताकि जब भी ऑन होगा तो म्यूजिक सिस्टम बजने लगेगा और ये ऑटोमेटिकली सर्वो आके इसको ऑफ कर देगा। तो इसी प्रकार से हम लोग इसको फिट करेंगे। तो अभी चलिए म्यूजिक सिस्टम को इस पर लगाते हैं, उसके बाद हम लोग इसको टेस्ट करेंगे।
तो अभी आप लोग देख सकते हैं ये कंप्लीट हो गया है। तो अभी हम लोग इसको टेस्ट करेंगे। तो मैंने इस स्विच के माध्यम से और एक Circuit लगाया है जो कि calling bell का जो साउंड होगा उसी साउंड को हमने इस स्विच पे कनेक्शन कर दिया। जब इस स्विच को ऑन करेंगे तो कॉलिंग का साउंड आएगा, ठीक है, और ये ऑटोमेटिकली बंद कर देगा। तो अभी देखिए मैं इसको डेमो आपको दिखा रहा हूँ। सभी इसका जो सभी मूविंग है, सभी मूविंग आप लोगों को दिखाऊंगा एक एक करके, तो देखते रहिए। तो लास्ट में ये फ्लैग दिखा रहा है, मतलब इससे ऑन नहीं होगा, लेकिन ये बंद कर देता है। तो देखा आपने, इसका सभी मूविंग आपको देखने को मिला है। तो आप भी इसको बना सकते हैं, जैसे मैंने बनाया है उसी सिस्टम से आप इस घर पे इसको बना सकते हैं।
तो देखा आपने किस प्रकार से आसानी से एक useless box हम लोग बना सकते हैं, वो भी बॉक्स पर एक म्यूजिक सिस्टम लगा के calling bell बना सकते हैं। इसका Circuit डायग्राम मैंने वीडियो पे दे दिया है, आप वीडियो से कलेक्शन कर सकते हैं। तो अगर वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, thank you दोस्तों, बाय।